नमस्कार, VKB News की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। महाराष्ट्र में जारी हनुमान चालीसा विवाद में नया मोड़ आया है। अब एनसीपी की महिला नेता फहमीदा हसन खान ने प्रधानमंत्री मोदी के आवास के बाहर हनुमान चालीसा, दुर्गा चालीसा, नमाज, नवकार जैसे मंत्रों का पाठ करने की अनुमति मांगी है। तो सांसद नवनीत राणा और उनके पति विधायक रवि राणा ने बॉम्बे हाईकोर्ट का रुख करते हुए अपने खिलाफ दर्ज एफआईआर रद्द करने के लिए एक याचिका दायर की है। वहीं हनुमान चालीसा विवाद को लेकर बुलाई गई सर्वदलीय बैठक से मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस ने दूरी बना ली है। उधर भाजपा नेता किरीट सोमैया अपने ऊपर हुए हमले की शिकायत करने दिल्ली पहुंचे हैं। इसी बीच अभिनेता प्रतीक गांधी ने मुंबई पुलिस पर आरोप लगाया है कि उन्हें बुरी तरह अपमानित किया गया। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा विवाद के बीच एनसीपी की महिला नेता फहमीदा हसन खान ने गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखा है। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के आवास के बाहर हनुमान चालीसा, दुर्गा चालीसा, नमाज, नवकार जैसे मंत्रों का पाठ करने की अनुमति मांगी है। उन्होंने कहा है कि कृपया प्रधानमंत्री मोदी के घर के बाहर सभी धर्मों का पाठ करने के लिए उन्हें दिन और समय बताया जाए। फहमीदा हसन ने कहा कि वो हमेशा अपने घर पर हनुमान चालीसा और दुर्गा चालीसा का पाठ करती है। अगर रवि राणा और नवनीत राणा को मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ करने से फायदा दिख रहा है तो वो देश का फायदा करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी के घर के बाहर सभी धर्मों का पाठ करना चाहती है। उन्होंने कहा कि देश में बेरोजगारी और महंगाई जिस तरह से बढ़ रही है, उसको लेकर देश के प्रधानमंत्री को जगाना आवश्यक हो गया है। अगर हिंदुत्व को जगाकर देश से महंगाई व बेरोजगारी कम हो सकती है और देश को फायदा होता है तो वो प्रधानमंत्री मोदी के घर के बाहर सर्वधर्म पाठ करना चाहती है। इससे पहले शिवसेना ने भी भाजपा पर हमला बोला था। अपने मुखपत्र सामना में शिवसेना ने लिखा है कि भारतीय जनता पार्टी ने हिंदुत्व के नाम पर जो हंगामा शुरू किया है उसका समर्थन नहीं किया जा सकता। हिंदुत्व एक संस्कार एवं संस्कृति है, हंगामा नहीं है। राज्य में हनुमान चालीसा का जाप प्रतिबंधित नहीं है। इसके बावजूद राणा दंपति यानी अमरावती से सांसद नवनीत राणा और उनके पति विधायक रवि राणा मातोश्री के सामने ही इसका जाप क्यों करना चाहते थे। शिवसेना ने कहा कि अगर वे राष्ट्रीय स्तर पर हनुमान चालीसा का जाप करना चाहते थे तो उन्हें मातोश्री के बजाय लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, प्रधानमंत्री मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के आवास पर इसका जाप करना चाहिए था।
महाराष्ट्र के अमरावती के सांसद नवनीत राणा और उनके पति विधायक रवि राणा ने बॉम्बे हाईकोर्ट का रुख करते हुए अपने खिलाफ दर्ज एफआईआर रद्द करने के लिए एक याचिका दायर की है। राणा दंपति को हनुमान चालीसा का पाठ करने को लेकर उठे विवाद के बाद शनिवार को गिरफ्तार किया गया था। राणा दंपति पर आईपीसी की धारा 15 ए और तीन सौ तिरपन के साथ साथ बॉम्बे पुलिस एक्ट की धारा 135 के तहत एफआईआर दर्ज की है। सबसे बड़ी धारा 124 ए यानी राजद्रोह की धारा भी लगाई गई है। सांसद नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा की पहली रात जेल में कटी। जेल में जाने से पहले दोनों की कोरोना जांच की गई। मुंबई पुलिस ने नवनीत राणा को यहां भायखला महिला जेल में स्थानांतरित कर दिया है, जबकि उनके विधायक पति रवि राणा को कड़ी सुरक्षा के बीच पड़ोसी नवी मुंबई की तलोजा जेल में ले जाया गया। बता दें कि मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ करने पर अड़ी अमरावती से सांसद नवनीत राणा और उनके पति रवि राणा को बीते शनिवार को मुंबई पुलिस ने खार इलाके से गिरफ्तार किया था। इसके बाद उन्हें रविवार को बांद्रा कोर्ट में पेश किया गया था। सुनवाई पूरी होने के बाद अदालत ने राणा दंपति को 14 दिन के लिए न्यायिक हिरासत में भेजने का फैसला सुनाया है। अब दोनों की जमानत पर सुनवाई 29 अप्रैल को होगी। इसी बीच भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस ने केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला को पत्र लिखकर भाजपा नेता किरीट सोमैया की कार पर किए गए हमले के संबंध में कड़ी कार्रवाई की मांग की है। सोमैया जब राणा दंपति से मिलने खार पुलिस स्टेशन गए थे, उसी दौरान उन पर कथित रूप से हमला हुआ था। महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा और लाउडस्पीकर विवाद थमता नहीं दिख रहा है। सत्ता पक्ष और विपक्षी नेताओं के बीच लगातार जुबानी जंग जारी है। मामले को अधिक तुल पकड़ता देख महाराष्ट्र सरकार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई है। इस बैठक में जहां सभी दल के नेताओं को भाग लेने के लिए कहा गया है, वहीं अब इस बैठक से मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस ने दूरी बना ली है। फडणवीस ने कहा कि महाराष्ट्र के गृह मंत्री ने जो बैठक बुलाई थी, हमने उसका बहिष्कार करने का फैसला किया है, क्योंकि पिछले तीन चार दिन में जिस प्रकार से पुलिस का उपयोग करते हुए विरोधी पार्टी के लोगों को जान से मारने का प्रयास किया गया, उसके बाद संवाद के लिए जगह कहाँ बचती है। हालांकि लाउडस्पीकर के मुद्दे पर पूर्व सीएम ने कहा कि हमें सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करना चाहिए। अब इस बैठक की अध्यक्षता महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल और उप मुख्यमंत्री अजित पवार करेंगे। इससे पहले मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने भी इसमें शामिल होने से साफ इनकार कर दिया। हालांकि मनसे की तरफ से संदीप देशपांडे, बाला नांदगांवकर और नितिन सरदेसाई इस सर्वदलीय मीटिंग में शामिल होंगे। बता दें कि मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने प्रदेश सरकार से मांग की थी कि मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाए जाए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो वे खुद लाउडस्पीकर पर हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू कर देंगे। महाराष्ट्र बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व सांसद किरीट सोमैया पर शिव सैनिकों द्वारा हुए हमले के बाद वे महाराष्ट्र बीजेपी के अन्य नेताओं के साथ दिल्ली में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला से शिवसेना की शिकायत करने के लिए पहुंचे हैं। सोमैया ने कहा कि मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में टेरर पैदा करने की कोशिश की जा रही है। सरकार पुलिस का माफिया की तरह इस्तेमाल कर रही है, जिसमें मुंबई पुलिस कमिश्नर संजय पांडे भी शामिल है। सोमैया ने कहा कि उन्होंने मेरे ऊपर फर्जी एफआईआर दर्ज की है, इसी वजह से हम अब केंद्रीय गृह सचिव से मुलाकात के लिए पहुंचे हैं। सोमैया ने कहा कि वे इसके अलावा एक स्पेशल टीम को भी महाराष्ट्र में भेजने की मांग करेंगे। सोमैया के साथ बीजेपी के नेता सुनील राणे, अमित साटम, पराग शाह और विनोद मिश्रा दिल्ली पहुंचे हैं। सोमैया का कहना है कि मेरी गाड़ी और मुझ पर हमला कर मेरी हत्या की कोशिश की गई है।
बता दें कि किरीट सोमैया जब शनिवार रात मुंबई में खार पुलिस थाने से लौट रहे थे, तब उनकी एसयूवी पर शिवसेना कार्यकर्ताओं ने जूते और पानी की बोतलें फेंकी। सोमैया निर्दलीय सांसद नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा से मिलने पुलिस थाने गए थे। भाजपा नेता ने ट्वीट कर जानकारी दी कि शिवसेना के गुंडों के किए गए हमले में वो घायल हो गए हैं। सोमैया ने इस घटना के बाबत बांद्रा पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई है। किरीट सोमैया का कहना है कि दरअसल बीजेपी बीते 12 महीने से उद्धव ठाकरे सरकार के घोटाले बाहर निकाल रही है, इसलिए उद्धव की पुलिस गुंडागर्दी कर रही है। अभिनेता प्रतीक गांधी ने कहा है कि मुंबई पुलिस ने उन्हें बुरी तरह अपमानित किया है। पुलिस का बर्ताव मेरे साथ काफी अशोभनीय रहा। दरअसल कल सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुंबई आए थे। हाईवे पर वीआईपी मूवमेंट चल रहा था। मुंबई का western express highway VIP movement के लिए पूरी तरह जाम था। ये देख शूटिंग की लोकेशन पर पहुंचने के लिए प्रतीक गांधी ने पैदल चलना शुरू कर दिया। इस पर पुलिस ने उन्हें रोका। अब उनका कहना है कि पुलिस ने मुझे कंधे से पकड़कर खींचा और एक मार्बल के गोदाम में इंतजार करवाया। तब तक मुझे कुछ बताया भी नहीं, पूछने पर अपमानित किया गया। प्रतीक के इस ट्वीट पर सोशल मीडिया यूजर्स ने बताया कि शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए हुए थे और शायद इसी के कारण ऐसा हुआ हो। जब प्रतीक को इस बारे में पता चला तो उन्होंने कमेंट कर कहा कि ओह, मुझे पता नहीं था, लेकिन पुलिस इसे साफ तौर पर बता तो सकती थी। मैं कोई अपराधी नहीं था कि गोदाम में ले जाकर मुझे कैद कर दिया गया। एक नागरिक के तौर पर सीधी जानकारी तक मुझे नहीं दी गई। वर्क फ्रंट की बात करें तो वेब सीरीज स्कैम 1992 से मशहूर हुए प्रतीक गांधी अब फिल्म वो लड़की है कहाँ में नजर आने वाले हैं। इसके अलावा वो अभी पत्रलेखा के साथ ज्योतिराव फुले व सावित्रीबाई फुले की बायोपिक की शूटिंग भी कर रहे हैं। उन्होंने विद्या बालन और इलियाना डिक्रूज के लीड रोल वाली एक फिल्म भी साइन की है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में लव जिहाद का सनसनीखेज मामला सामने आया है। एक युवती ने आरोप लगाया है कि मुस्लिम लड़के ने नाम बदलकर पहले उससे शादी की, फिर अपने भाइयों, मौलाना और अन्य लोगों से दुष्कर्म भी करवाया। वहीं उत्तर प्रदेश में एक माफियाओं के खिलाफ बुलडोजर गरजता रहेगा। यूपी सरकार की ओर से अगले दो साल का टारगेट का फिक्स कर दिया गया है। तो कांग्रेस में चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की भूमिका को लेकर जारी कवायद के बीच जी ट्वेंटी थ्री नेताओं के एक वर्ग ने कांग्रेस संगठन में तीव्र विभाजन के संकेत दिए हैं। उधर दुनिया के टॉप टेन अरबपतियों की सूची में शामिल दो भारतीय उद्योगपति मुकेश अंबानी और गौतम अडानी लगातार ऊपर बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने और जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। इस याचिका पर सुनवाई जुलाई में हो सकती है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मध्य प्रदेश के ग्वालियर में लव जिहाद का सनसनीखेज मामला सामने आया है। एक युवती ने आरोप लगाया कि मुस्लिम लड़के ने नाम बदलकर पहले उससे शादी की, इसके बाद उसका धर्मांतरण करवाया। यही नहीं, फिर उसके साथ अपने भाइयों, मौलाना और अन्य लोगों से दुष्कर्म करवाया। इस दौरान लड़की का दो बार जबरन गर्भपात भी करवाया गया। मामले की शुरुआत ग्वालियर के जनकगंज इलाके से होती है। जनकगंज इलाके में रहने वाली एक युवती से डबरा के रहने वाले इमरान ने नाम बदलकर दोस्ती की। इमरान ने युवती को अपना नाम राजू जाटव बताया। इसके बाद राजू युवती को अपने साथ डबरा ले गया और यहाँ कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर दुष्कर्म किया।
युवती जब गर्भवती हो गई तो इमरान ने उसका गर्भपात करवा दिया। युवती शादी की जिद पर अड़ गई तो आरोपी ने मंदिर में जाकर शादी भी कर ली। फिर युवती को डबरा स्थित अपने घर पर ले गया। युवती जब घर पर पहुंची तो उसे मालूम हुआ कि उसने राजू जाटव समझकर जिस शख्स से शादी की है उसका असली नाम इमरान है। हालांकि शादी हो जाने की वजह से लड़की चुपचाप रह गई। इस दौरान एक बार फिर से युवती गर्भवती हो गई। इमरान के घर वालों ने दबाव बनाते हुए एक बार फिर से लड़की का गर्भपात करा दिया। जब उसने गर्भपात का विरोध किया तो उसके साथ मारपीट भी की गई। किसी तरह से युवती आरोपियों के चंगुल से भागी और पुलिस के पास पहुंचकर अपनी आपबीती सुनाई। बताया कि उसके ससुराल के घर के पास ही रहने वाले मौलाना ने भी उसके साथ दुष्कर्म किया। इमरान ने ही दुष्कर्म कराया था। इसके बाद युवती को घर में ही बंधक बना लिया गया था। उत्तर प्रदेश में माफियाओं के खिलाफ बुलडोजर गरजता रहेगा। यूपी सरकार की ओर से अगले दो साल का टारगेट का फिक्स कर दिया गया है। मतलब 2024 तक माफियाओं की संपत्तियों पर कार्रवाई होती रहेगी। लोकसभा चुनाव भी इसी वर्ष होने हैं। ऐसे में यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार बुलडोजर मॉडल से आगे निकलने के मूड में नहीं है। आम लोगों के बीच माफियाओं और अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई की जो छवि बनी है, उसे योगी सरकार बरकरार रखना चाहती है। विधानसभा चुनाव में जिस प्रकार का फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिला है, वही फायदा अब लोकसभा चुनाव में भी उठाने की कोशिशें होगी। इसके लिए टारगेट तय कर दिया गया है। पुलिस प्रशासन अब इस टारगेट को ध्यान में रखते हुए माफियाओं की पहचान कर उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी। यूपी पुलिस ने दो साल में गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के तहत माफिया की 1200 करोड़ रुपए की संपत्तियों को जब्त करने का लक्ष्य तय किया है। सीएम योगी और कैबिनेट मंत्रियों के समक्ष हुए प्रस्तुतिकरण में यूपी पुलिस ने इस लक्ष्य तक पहुंचने का दावा किया है। योगी सरकार के पहले कार्यकाल में जहां प्रदेश के टॉप 25 माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई का अभियान चलाया गया था, वहीं दूसरे कार्यकाल में यूपी पुलिस ने टॉप 50 माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई का लक्ष्य तय किया है। इन माफियाओं के खिलाफ होने वाली कार्रवाई की हर सप्ताह वरिष्ठों द्वारा समीक्षा की जाएगी। कांग्रेस में चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की भूमिका और पार्टी के पुनरुद्धार की उनकी योजना पर चल रही चर्चाओं के बीच जी ट्वेंटी थ्री नेताओं के एक वर्ग ने कांग्रेस संगठन में तीव्र विभाजन के संकेत दिए हैं। ये संकेत ऐसे समय में आए हैं जब प्रशांत किशोर के साथ सोनिया गांधी व अन्य नेताओं की चर्चा के दौरान जी ट्वेंटी थ्री के नेताओं को शामिल नहीं किया जा रहा है। जी ट्वेंटी थ्री में कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री और मौजूदा सांसद शामिल है। इन सदस्यों में से कोई भी प्रशांत किशोर द्वारा प्रस्तावित कांग्रेस के सुधार के रोड मैप या पार्टी में रणनीतिकार की भविष्य की भूमिका पर चर्चा में शामिल नहीं हुए हैं। जी ट्वेंटी थ्री नेताओं के वर्ग ने कहा कि इस बहिष्करण और अपमान ने उन्हें बहुत आहत किया है। एक वरिष्ठ सदस्य ने कहा, हमारे बहिष्कार और अपमान के बाद एक गहरा विभाजन और गहरा अविश्वास दिखाई दे रहा है। जब हमें पार्टी के पुनरुद्धार से संबंधित चर्चा प्रक्रिया में बाहर रखना था तो कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी द्वारा समूह के साथ सुलह बैठकें करने का क्या मतलब था। अब यह देखा जाना बाकी है कि क्या कम से कम कुछ जी ट्वेंटी थ्री नेता फिर से बात करने को तैयार होंगे। एक सूत्र ने प्रशांत किशोर के प्रस्ताव पर चर्चा कर रही सोनिया द्वारा गठित समिति पर सवाल उठाते हुए कहा कि मई में होने वाले पार्टी के चिंतन शिविर से पहले जी ट्वेंटी थ्री के वरिष्ठ नेताओं के एक वर्ग के बीच अपमान के संकेत कोई भी आकार ले सकते हैं।
दुनिया के टॉप टेन अरबपतियों की सूची में भारतीयों का दबदबा कायम है और इसमें शामिल दो भारतीय उद्योगपति लगातार ऊपर बढ़ते जा रहे हैं। एशिया के सबसे अमीर अडानी समूह के चेयरमैन गौतम अडानी एक और उपलब्धि हासिल करते हुए शीर्ष अरबपतियों की इस लिस्ट में पाँचवें स्थान पर जा पहुँचे हैं। उन्होंने पहले इस पायदान पर काबिज वॉरेन बफे को पीछे छोड़ दिया। वहीं दूसरी ओर रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी आठवें पायदान पर पहुँच गए हैं। गौतम अडानी लगातार सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते जा रहे हैं। Forbes real time billionaire index के मुताबिक 123 अरब डॉलर की नेटवर्थ के साथ अडानी पाँचवें स्थान पर पहुँच गए हैं। अब अडानी से आगे दुनिया के सबसे अमीर एलन मस्क, अमेजॉन के जेफ बेजोस, बर्नार्ड अर्नोल्ट और बिल गेट्स रह गए हैं। माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स से गौतम अडानी महज सात अरब डॉलर पीछे है। गौरतलब है कि शेयर बाजार में भारी गिरावट के बीच भारत और एशिया के सबसे बड़े रईस गौतम अडानी की सात में से पाँच कंपनियों के शेयरों में तेजी दिख रही है। इसी प्रकार जहाँ एक और जहाँ गौतम अडानी अरबपतियों की सूची में लंबी छलांग लगा रहे हैं, तो इसी में शामिल दूसरे भारतीय उद्योगपति मुकेश अंबानी भी अपनी हैसियत को बढ़ाते जा रहे हैं। मुकेश अंबानी एक सौ तीन दशमलव पाँच अरब डॉलर की संपत्ति के साथ आठवें पायदान पर पहुँच गए हैं। कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने और जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। इस याचिका पर जुलाई में सुनवाई हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश ने कहा, वो याचिका पर सुनवाई के लिए मामले को जुलाई में सूचीबद्ध करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले वरिष्ठ वकील शेखर नाफड़े और पी चिदम्बरम ने विधानसभा सीटों के परिसीमन का हवाला देते हुए जल्द सुनवाई की मांग की थी। मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि अनुच्छेद 370 पर केंद्र के फैसले को चुनौती देने वाली याचिका पाँच जजों की पीठ का मामला है। इसके लिए बेंच का गठन करना होगा। ऐसे में इस मामले में सुनवाई गर्मियों की छुट्टी के बाद जुलाई में की जा सकती है। दरअसल 2019 में इस मामले को मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई ने संवैधानिक पीठ के अध्यक्ष एन वी रमन्ना के पास भेजा था। याचिका में अनुच्छेद 370 को हटाने के राष्ट्रपति के आदेश की अधिसूचना को संविधान की मूल भावना के खिलाफ बताया गया है। सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका में कहा गया है कि अनुच्छेद 370 हटाने के लिए सरकार द्वारा किया गया संशोधन असंवैधानिक है। सरकार ने मनमाने और असंवैधानिक ढंग से कार्रवाई की है और याचिका में मांग की गई है कि कोर्ट की अधिसूचना को असंवैधानिक घोषित कर इसे रद्द करे। फ्रांस के राष्ट्रपति चुनाव में एक बार फिर एमेनुअल मैक्रो ने जीत दर्ज की है, तो तालिबान ने अब पाकिस्तानी सेना से निपटने के लिए भारत के चितल हेलीकॉप्टर पर दाव लगाया है। वहीं कोरोना वायरस का कहर चीन में बढ़ता जा रहा है। सबसे बड़ा शहर शंघाई सख्त लॉकडाउन और संक्रमण से बढ़ती मौतों की दोहरी मार झेल रहा है। उधर श्रीलंका के संकट के दौरान भारत अपने पड़ोसी देश का सबसे बड़ा मददगार बनकर उभरा है। इस संकट की घड़ी में भारत ने अलग-अलग मद में 2.4 अरब डॉलर की सहायता श्रीलंका को दे चुका है। इसी बीच इसराइल ने भारत को टैंकों का काल दे दिया है। ये लंबी दूरी तक मार सकती है और पावरफुल इतनी होती है कि बख्तरबंद गाड़ियां पल भर में ही तबाह हो जाए।
दुनिया भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
फ्रांस के राष्ट्रपति चुनाव में एक बार फिर इमैनुअल मैक्रो ने जीत दर्ज की है। उन्होंने धुर दक्षिणपंथी उम्मीदवार मरीन ले पेन को मात दे दी। मैक्रो की जीत के बाद पेरिस से दंगों की खबर आ रही है। सोशल मीडिया पर शेयर किए जा रहे वीडियो में पुलिस प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज करते हुए नजर आ रही है। राष्ट्रपति चुनाव के नतीजे घोषित होने के बाद दर्जनों लोग सड़कों पर उतर आए और प्रदर्शन करने लगे। उग्र भीड़ को काबू में लाने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज तक करना पड़ गया। फ्रांस में रविवार को राष्ट्रपति चुनाव के लिए दूसरे दौर का मतदान हुआ। मुकाबला था मौजूदा राष्ट्रपति और लोकप्रिय नेता इमैनुअल मैक्रो और धुर दक्षिणपंथी उम्मीदवार मरीन ले पेन के बीच। जनता ने एक बार फिर मैक्रो को फ्रांस की सत्ता का ताज पहनाया। मैक्रो ने जीत के बाद अपने भाषण में सभी को शुक्रिया कहा और उस बहुमत की प्रशंसा की जिसने उन्हें फ्रांस की सेवा के लिए और पाँच साल का समय दिया है। मैक्रो ने उन लोगों को भी धन्यवाद दिया जिन्होंने उन्हें जिताने के बजाय मरीन ले पेन को हराने के लिए मतदान किया। उन्होंने कहा कि अब मैं किसी एक पक्ष का उम्मीदवार नहीं हूँ, बल्कि मैं सभी का राष्ट्रपति हूँ। ले पेन ने रुझान सामने आने के तुरंत बाद अपनी हार मान ली। अपने भाषण में उन्होंने कहा कि वह राजनीति में बनी रहेगी और कभी भी फ्रांस को नहीं छोड़ेगी। मरीन ने नतीजों को शानदार जीत करार दिया। पाकिस्तानी सेना के डूरंड लाइन के पास फाइटर जेट और हेलीकॉप्टरों के जोरदार हमलों से अफगानिस्तान की तालिबान सरकार टेंशन में आ गई है। तालिबान ने अब पाकिस्तानी सेना से निपटने के लिए अपनी वायुसेना को मजबूत करना शुरू कर दिया है। तालिबान ने इसके लिए भारत के चीतल हेलीकॉप्टरों पर दाव लगाया है। तालिबान के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि उसने भारत की ओर से अशरफ गनी सरकार को दिए गए चीतल हेलीकॉप्टरों की मरम्मत करके उसे ठीक किया है, अन्यथा हेलीकॉप्टरों को ठीक करने का काम जारी है। उन्होंने कहा कि हमारे पास 60 एयरक्राफ्ट है, उन्हें इंजीनियर और अन्य कर्मचारी रिपेयर कर रहे हैं। इससे पहले तालिबान के रक्षा मंत्रालय ने कहा था कि 80 में से 40 हेलीकॉप्टर तकनीकी दिक्कतों से जूझ रहे हैं और यह ज़्यादातर पूर्व अफगान सरकार के पतन के बाद हुआ है। तालिबानी सेना के पूर्व अधिकारियों का कहना है कि अफगान वायुसेना को मजबूत किया जाना चाहिए, जो देश के लिए महत्वपूर्ण है। बता दें कि अशरफ गनी सरकार के पतन के बाद अफगान एयरफोर्स को बहुत नुकसान हुआ। यही नहीं, पूर्व अफगान सेना के पायलट करीब 60 हेलीकॉप्टर पड़ोसी देशों में उड़ाकर ले चले गए थे। तालिबान सरकार पड़ोसी देशों से इन हेलीकॉप्टरों और विमानों को मांग रहा है। तालिबान ने अपनी वायुसेना को ऐसे समय पर मजबूत करना शुरू किया है जब पाकिस्तानी सेना के हेलीकॉप्टर और फाइटर जेट अफगान जनता पर बम बरसा रहे हैं। पाकिस्तानी हमले में पिछले दिनों 30 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। कोरोना वायरस का कहर चीन में बढ़ता जा रहा है। सबसे बड़ा शहर शंघाई सख्त लॉकडाउन और संक्रमण से बढ़ती मौतों की दोहरी मार झेल रहा है। जो इलाके संक्रमण से बच गए हैं, उन्हें वायरस के खौफ ने अपनी जद में ले लिया है। ये डर इस कदर फैल चुका है कि बीजिंग के कुछ इलाकों में लॉकडाउन लगा दिया गया है और एक जिले में कोविड टेस्ट को अनिवार्य कर दिया गया है। चीन अपनी जीरो कोविड नीति में बिल्कुल भी ढील देने के मूड में नहीं है, जिसका असर देश की अर्थव्यवस्था पर भी पड़ रहा है। करीब दो करोड़ की आबादी वाले बीजिंग के कई रिहायशी इलाकों में लॉकडाउन लगा दिया गया है। पिछले वीकेंड में दर्जनों मामले सामने आने के बाद शाओयांग जिले को इस हफ्ते तीन बार टेस्ट करने के आदेश जारी किए गए हैं। चेतावनी दी गई है कि आने वाले दिनों में बीजिंग में और अधिक मामले सामने आ सकते हैं। स्थानीय सरकार के प्रवक्ता शू हेजियान ने कहा कि मौजूदा प्रकोप बेहद जटिल है और रहस्यमय है। उन्होंने इसे फैलने से रोकने के लिए ठोस कदम उठाने की बात कही है। इसके पहले रविवार को लंबे और सख्त लॉकडाउन के डर से लोगों की भीड़ बाजारों में उमड़ी और लोगों ने बड़े पैमाने पर खाने पीने का सामान खरीदा। बीजिंग में फैले इस खौफ की जड़ें शंघाई से जुड़ी है, जहां पाँच हफ्तों के लॉकडाउन के बाद भी मौतें लगातार बढ़ रही है। शंघाई में कोरोना से अब तक कुल सतासी लोगों की मौत हुई है, जिनकी औसत आयु लगभग इक्यासी वर्ष थी। अकेले रविवार को शंघाई में उनचालीस लोगों की कोरोना वायरस से मौत हो गई। श्रीलंका संकट के दौरान भारत अपने पड़ोसी देश का सबसे बड़ा मददगार बनकर उभरा है। इस संकट की घड़ी में भारत ने अलग अलग मदद में 2.4 अरब डॉलर की सहायता श्रीलंका को दे चुका है। उधर श्रीलंका ने चीन से मौजूदा हालात के बाद मदद मांगी है। चीन ने आपात मानवीय सहायता के तौर पर 31 मिलियन डॉलर की मदद गत शुक्रवार तक लंका को भेजी है। ये भारत की मदद की तुलना में महज दो फीसदी हिस्सा है। अचरज की बात यह है कि श्रीलंका ने चीन ने 2.5 अरब डॉलर की मदद मांगी थी, जबकि उसे मिला बेहद कम। भारत में कई लोग इसे एक अहम राजनयिक अवसर मान रहे हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि भारत वहां के प्रोजेक्ट और राजनीति में प्रभाव जमा सकता है। उन्होंने चार बातों का हवाला दिया है। पहला, चीन ने श्रीलंका में जो भरोसेमंद दोस्त होने का दावा किया था, जैसे ही श्रीलंका मुश्किल हालात में फंसा, वह खुद डर गया है। दूसरा, चीन दुनिया की महाशक्ति के तौर पर जिस तरीके से देशों को अपने कर्ज के जाल में फंसाते हुए आगे बढ़ रहा है, उससे उसकी छवि पर बट्टा भी लग रहा है। श्रीलंका को चीन ने ढेर सारा कर्ज दिया है और अब कोलंबो के दिवालिया होने का खतरा है। दूसरी तरफ चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट नुकसान वाला सफ़ेद हाथी बनकर रह गया है। तीसरा, भारत श्रीलंका की मदद को बिना किसी हित के आगे आया है। भारत का श्रीलंका में चीन की तुलना में कोई बड़ा आर्थिक लक्ष्य नहीं है। चौथा, चीन समर्थित राजपक्षे की सत्ता जल्द ही जा सकती है, जिसके बाद देश में नया चुनाव हो सकता है और इसके बाद वहां चीन का प्रभाव और घट सकता है। ऐसे समय में जब चीन की हरकतें उसकी मंशा पर संदेह पैदा करती है, भारत ने अपनी तैयारी मजबूत कर ली है। इमरजेंसी ऑर्डर पर इजराइल ने भारत को टैंकों का कॉल दे दिया है। इजराइल के इस खतरनाक हथियार को टैंकों का कॉल यानी टैंक किलर कहा जाता है। ये लंबी दूरी तक मार करती है और पावरफुल इतनी होती है कि बख्तरबंद गाड़ियां पल भर में ही तबाह हो जाए। भारतीय फौज को यह पावर ऐसे समय में मिली है जब पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ पिछले दो वर्षों से तनाव बना हुआ है और दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने है। ऐसे में इस किलर मिसाइल के आने से चीन के खिलाफ भारत की तैयारियां और भी पुख्ता हो गई है। दरअसल भारत चीन को लेकर तैयारियों में कोई कमी नहीं रखना चाहता। रूस ने जब यूक्रेन पर हमले शुरू किए और दुनिया दो ध्रुवों में बंटती दिखी तो कुछ देशों ने चीन और भारत के तनाव का भी जिक्र किया।
विदेशी और सामरिक मामलों के विशेषज्ञ इस बात को लेकर आशंकित दिखे कि जैसा रूस ने किया, वैसा चीन भी भविष्य में कर सकता है। ऐसे में भारत को हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहना चाहिए। चीन के साथ सैन्य टकराव को देखते हुए पिछले साल इमरजेंसी खरीद के तहत इन इजरायली टैंक किलर्स का ऑर्डर दिया गया था। इसराइल की स्पाइक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलें घातक और अनेक क्षमताओं से लेंस है। सेना स्पाइक लॉन्चर्स और मिसाइलों को शामिल कर रही है, जो ज़मीन पर 5.5 किलोमीटर तक टारगेट को निशाना बना सकती है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।